प्यारे बच्चों, इंग्लिश वाले महेश सर की क्लास में आपका वेलकम है। ट्वेल्थ क्लास की पहली बुक Flamingo का सेकंड चैप्टर Lost Spring, खोया हुआ बसंत, हमेशा की तरह से पाँच सात मिनट में इसको खत्म कर देंगे, दो तीन मिनट में इसकी summary और एक ही आंसर, सॉरी एक नहीं दो आंसर मिलेंगे, क्योंकि ये चैप्टर टू पार्ट्स में डिवाइड है, इसमें दो कहानियां हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, पहले इसकी summary. तो देखिए, Lost Spring, खोया हुआ बसंत, इसको लिखा है अनीस जंग ने, जो हैदराबाद की एक फेमस राइटर है और बच्चों पर काफी लिखती हैं। अब ये जो स्टोरी है, अब देखो नाम आ रहा है Lost Spring, खोया हुआ बसंत। बसंत मतलब बसंत ऋतु होती है, खुशी और उल्लास की ऋतु, अर्थात ऐसा मौसम जो खुशी का मौसम है, अर्थात जीवन की खुशियां। इसमें स्टोरीज, कहानियां हैं ऑफ स्टोलन चाइल्डहुड, चोरी हो गए बचपन की, अर्थात कुछ बच्चों का ऐसा बचपन जो चोरी हो गया, अर्थात उनके जीवन से बसंत गायब हो गया, उनके जीवन में कोई खुशी नहीं है। तो बात यह है, आप मजे से अपने रूम में बैठे हो, आपके हाथ में एक फोन है और आप उसमें Lost Spring चैप्टर पढ़ रहे हो। आपको स्कूल में समझ नहीं आया होगा या कुछ भी है, आप पढ़ रहे हो। आप ऑनलाइन भी पढ़ लेते हो, आप ऑफलाइन भी पढ़ लेते हो, आप स्कूल भी जाते हो, मतलब मौज ही मौज है। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि हमारे देश में लाखों बच्चे ऐसे भी हैं आज भी जो बेचारे कभी स्कूल नहीं जाते, उनको काम करना पड़ता है। चैप्टर की मेन थीम है चाइल्ड लेबर, यानी लाखों हजारों बच्चे ऐसे भी हैं जिनको स्कूल नसीब नहीं होता, खाना नसीब नहीं होता, उनको बचपन से ही काम करना पड़ता है। तो ये जो चैप्टर है Lost Spring, इसमें दो बच्चों की कहानियां हैं। दो बच्चों की कहानियों के माध्यम से दो जीवन व्यवस्थाएं बताई गई है, गरीबी बताई गई है। तो पहला जो पार्ट है वो एक साहेब, एक बच्चा है साहेब आलम, जो बांग्लादेश से अपनी फैमिली के साथ यहाँ पे आया है, जो कि एक रैग पिकर है, कचरा उठाने वाला है, कचरा बीनने वाला, कचरा बीनने वाला है। कचरे में से कुछ दो चार पांच रुपए मिल जाए, कुछ ऐसे आइटम मिल जाए, उनको बेच करके आजीविका चलाते हैं। तो चैप्टर में जो पहला पार्ट है जिसका नाम है sometimes I find a rupee in the garbage, कभी कभार मुझे कचरे के ढेर में एक रुपया मिल जाता है। इसमें दिल्ली के सीमापुरी में रहने वाले रैग पिकर्स, कचरा बीनने वालों की कहानी है, उनकी जीवन व्यवस्था बताई गई है, उनके जीवन कंडीशंस बताई गई है कि वो किस दयनीय अवस्था में जीवन जीते हैं। और जो दूसरा पार्ट है वो मुकेश एक लड़का है जो बैंगल मेकर है, अर्थात चूड़ी बनाने का काम करता है। इसकी फैमिली फिरोजाबाद में रहती है और फिरोजाबाद चूड़ी बनाने के लिए प्रसिद्ध है। तो मुकेश के माध्यम से राइटर ने जो बैंगल मेकर्स हैं फिरोजाबाद के, उनकी जीवन व्यवस्थाओं को बताया है। तो सबसे पहले पहला वाला, यानी साहेब के बारे में जो रैग पिकर्स की लाइफ को, तो पहले मैं पहला वाला करवाऊंगा, पहली summary, मतलब सॉरी पहला वन आंसर। देखो ये क्योंकि दो पार्ट में है तो ओनली वन आंसर ये पहले वाले में से है साहेब के बारे में जो कचरा बीनने वाले हैं, और उसके बाद में ये दूसरा वाला है I want to drive a car, Mukesh के बारे में, अर्थात फिरोजाबाद के बैंगल मेकर्स की लाइफ के बारे में। तो चलिए पहला देखते हैं, sometimes I find a rupee in the garbage. अब ये देखो, ये कोई चैप्टर का नाम नहीं है, ये तो चैप्टर में से एक लाइन उठा के रख ली, सिंबॉलिक ही है।
मेन मकसद है रैग पिकर्स की लाइफ को बताना। तो चलो पहले मैं इसकी छोटी वाली summary, हाँ हमेशा की तरह से अगर आपको वो आंसर याद ना हो तो आप इससे भी अपना काम चला सकते हो। द ऑथर लेखिका, ये यहाँ पे हम राइटर भी लिख सकते हैं, लेखिका अनीस जंग, लेखिका जिसका नाम अनीस जंग है, डिस्क्राइब्स वर्णन करती है द लाइफ कंडीशंस, जीवन की दशाओं का, ऑफ द लाइफ, अरे ये लाइफ दोबारा हो गया है, एक minute, the life conditions of the, अब ठीक है, of the rag picker children, कचरा बीनने वाले बच्चों की, एट सीमापुरी दिल्ली, जो कि सीमापुरी दिल्ली में रहते हैं। एक मिनट, ये हो गया, चलो ठीक है, जो कि दिल्ली के सीमापुरी में रहते हैं। अ रैग पिकर बॉय, एक कचरा बीनने वाला लड़का जिसका नाम है साहिब, टेल्स बताता है हिज मिजरेबल लाइफ, अपने दयनीय जीवन को, अपने बहुत ही गरीब जीवन को, टू अनीस जंग, अनीस जंग के लिए। दे लिव बेयरफुट, वे नंगे पैर रहते हैं, don't go to school, school नहीं जाते हैं, एंड लिव इन टेंट्स, और तंबुओं में रहते हैं। अब ये तो इसका एक शॉर्ट सा आंसर हो गया, मतलब इसका, इसके अंदर क्या है ये मैंने आपको बता दिया। अब मैं आपको इसकी summary बता दूं। जो राइटर है अनीस जंग, इसके पड़ोस में, मतलब जहां ये रहती थी वहां पर ये अक्सर एक लड़के से मिलती है जिसका नाम है साहिब। उसके कंधे पर हमेशा एक झोला पड़ा रहता है, मतलब ऐसे प्लास्टिक कचरा बीनने का, और उसके साथ में आठ दस बच्चे और हैं, सब के सब नंगे पैर हैं, बेयर फुट हैं, और बात कर करके उनकी लाइफ कंडीशंस का पता लगाती है। जैसे कि वो उससे पूछती है कि तुम कौन हो, कहाँ से आए हो, तो रिप्लाई में बताता है कि हमारी फैमिली ढाका बांग्लादेश से बहुत साल पहले आ गए थे, क्योंकि वहाँ पे समुद्री तूफान आते हैं और हमारी फसल नष्ट हो जाती है, हमारे घर बह जाते हैं, तो हमें वहाँ खाने के लिए कुछ नहीं है, इसलिए हम दिल्ली के सीमापुरी में आ गए। यहाँ पर अस्थायी टेंट्स में रहते हैं, जहाँ पर ना प्रकाश, मतलब ना हवा है, ना पानी है, ना नालियाँ है, ना रनिंग वाटर है, और हमें ये लाइफ कंडीशन जीनी पड़ रही है। और दूसरी बात और, उनका ग्रुप नंगे पैर रहता है, तो अक्सर जो राइटर पूछती है कि तुम नंगे पैर क्यों रहते हो, तो वो तरह तरह के बहाने लगा देते हैं कि हमारी मम्मी चप्पलों को अलमारी से उतार के नहीं देती, जबकि रियलिटी क्या है, उनके पास चप्पल है ही नहीं। तो कुल मिला के बात है कि जो हमारा पहला चैप्टर है, जो पहला पार्ट है, उसमें साहेब के माध्यम से राइटर ने रैग पिकर्स की लाइफ को बताया है कि वो किन मुश्किलों में जीते हैं। अच्छा, फिर स्टोरी में एक टर्निंग पॉइंट भी आता है। एक दिन जो हमारी राइटर है अनीस जंग, ये साहेब को देखती है एक टी स्टॉल पर, मतलब अब ये चाय की दुकान पर काम करता है, मतलब दूध का एक डब्बा लेकर दूध लेने जा रहा है, तो राइटर पूछती है कि अरे तूने काम चेंज कर दिया क्या? इसने कहा हाँ मैंने काम चेंज कर दिया, बुरे से मन से कहा, मतलब ये उस काम को पसंद नहीं करता था, इसको तो वही बस झोला उठाया और कचरा बीन रहे, मतलब वही काम पसंद था। तो कहने का मतलब है इनके दिलो दिमाग में वो काम कैसा बस गया, और ये क्यों कर रहे हैं, सिर्फ खाने के लिए।
तो राइटर ये बताना चाहती है कि हमारे देश में लाखों बच्चे ऐसे हैं जो आज भी गरीबी में, अभावों में अपना जीवन जीने के लिए मजबूर हैं, चाइल्ड लेबर कर रहे हैं। अब हो सकता है कि वो कभी साहिब से मिली ना हो, यही तो राइटर्स का कमाल है। मतलब उसके दिमाग में ये थी कि मैं लाखों बच्चों, लाखों ऐसे बच्चों के बारे में लोगों को बताऊं जो कचरा बीनते हैं, जो चूड़ी बनाने का काम करते हैं। अब दो करैक्टर ले लिए, एक कहीं कोई साहेब ले लिया, एक मुकेश ले लिया, इनके माध्यम से वो बता रही है। चलो ये तो अब summary से कोई मतलब नहीं है, ये तो मैंने बता ही दिया। अब इसका एक ही आंसर देख लो आप, देखो ये है द ऑथर अनीस जंग, ठीक है, कैसा भी क्वेश्चन है आप इसको लिख सकते हो, पूरा चैप्टर आपको इसमें नजर आएगा। द ऑथर अनीस जंग डिस्क्राइब्स, जो ऑथर अनीस जंग है वो डिस्क्राइब करती है, बताती है द लाइफ कंडीशंस, जीवन स्थितियों के बारे में, ऑफ द रैग पिकर्स, कचरा बीनने वाले, ऑफ सीमापुरी दिल्ली, सीमापुरी दिल्ली के, थ्रू माध्यम से, किसके माध्यम से, अ रैग पिकर बॉय, एक कचरा बीनने वाला लड़का जिसका नाम है साहिब। तो साहिब के माध्यम से वो दिल्ली के सीमापुरी में रहने वाले कचरा बीन रैग पिकर्स की लाइफ कंडीशंस को हमको बताती है। Sahib family has come from Bangladesh, तो जो साहिब की फैमिली है वो बांग्लादेश से आई है, इन सर्च ऑफ फूड, भोजन की तलाश में। द रैग पिकर चिल्ड्रन, जो कचरा बीनने वाले बच्चे हैं, लिव रहते हैं, बेयरफुट नंगे पैर, अर्थात उनके उनके पैरों में चप्पल नहीं है। नेवर गो टू स्कूल, वो कभी स्कूल नहीं जाते। एंड लिव इन टेंट्स, और टेंट्स में रहते हैं, तंबुओं में रहते हैं, विदाउट रनिंग वाटर, उनके घरों में नलों का पानी नहीं है, एंड लाइट, और कोई लाइट की व्यवस्था नहीं है। They live a very miserable life, वे बहुत ही दयनीय, बहुत ही दुखी जीवन जीते हैं, ऑफ डर्ट, गंदगी का, एंड डेप्राइवेशन, डेप्राइवेशन का होता है अभावों का। Sahib changes his profession, Sahib अपना प्रोफेशन, अपना व्यवसाय बदल लेता है, ऑफ रैग पिकिंग, कचरा बीनने का, एंड वर्क्स, और अब काम करता है एट अ टी स्टॉल, एक चाय की दुकान पर। But new job does not make him happy, लेकिन नया काम उसे खुश नहीं करता, अर्थात नए काम में उसे कोई खुशी नहीं मिलती है। तो कहने का मतलब है चैप्टर तो आपने क्लास में ही पढ़ लिया होगा, summary hindi में कहीं से पढ़ ली होगी। हमारा मेन मकसद है आपको ओनली वन आंसर देना। अब इसमें भी क्या हुआ, मैंने बस एक दिन ऐसे ही एक चैप्टर का, मतलब शायद वो विस्टास में था कोई, वहां से शुरू कर दिया। अब आपके इतने सारे कमेंट आ रहे हैं कि सर ओनली वन आंसर, इसका भी दो उसका भी दो, तो मैंने सोचा सीरीज ही चला देते हैं, ठीक है। हालांकि मैं उस तरह का टीचर भी नहीं हूँ, ये तो क्या शॉर्टकट है, ठीक है, काम चलाऊ है। जबकि आप अगर आपको अच्छे नंबर चाहिए और आप एक अच्छे सिंसियर स्टूडेंट है तो आपको सारा चैप्टर पढ़ना चाहिए, सारे क्वेश्चन पढ़ने चाहिए। लेकिन अगर आप बहुत आलसी हैं, काम चलाना चाहते हो, तो यहाँ पे आपका वेलकम है। चलो अगला चैप्टर है I want to drive a car, मैं एक कार चलाना चाहता हूँ। ये तो चैप्टर में से एक लाइन ले ली। ये जो दूसरा पार्ट है इसमें जो राइटर अनीस जंग है वो एक लड़का है मुकेश, बहुत छोटा बच्चा है, वो अपने परिवार के साथ फिरोजाबाद में रहता है, चूड़ी बनाने का काम करता है। अब एक खास बात, थोड़ी summary बता दूं।
हमारे देश का जो फिरोजाबाद शहर है जो यूपी में है, ये फेमस है बैंगल मेकिंग के लिए। हर दूसरे घर में, हर दूसरा क्या, हर घर में छोटे छोटे घर हैं, कच्चे घर हैं घास फूस के, उनमें बस चूड़ी बनाने का काम चलता है। चूड़ी बनाने का काम क्या होता है, चूड़ी तो बन के आती है, तो चूड़ी का जो गोल घेरा होता है ना, ये इस पे वो वेल्ड करते हैं, इसको जोड़ते हैं। अब जोड़ते कहाँ है, छोटी छोटी कोठरियों में, ऐसे भट्टी के सामने, और टाँका लगाते हैं वो, मतलब उसको कांच को आपस में वेल्ड करने का काम करते हैं, वेल्डिंग करने का काम करते हैं। अब ये काम इतना सरल नहीं है, क्योंकि एक गर्म भट्टी के सामने, मतलब लाइट छोटी सी कोठरी है और वहाँ पे थोड़ा सा दीपक जलाया हुआ है, ठीक है, उसमें से कुछ गर्म करके और फिर वो चूड़ी पे ऐसे टाँका लगाते हैं, इसको वेल्ड करते हैं, ठीक है, इस घेरे को। अब ये काम उनको ठेके पे, ठेकेदार ने उनको काम दे दिया कि भाई तुम इतने पीस वेल्ड कर दोगे, मतलब जोड़ दोगे तो आपको इतने पैसे मिल जाएंगे ना। अब ये काम बहुत जोखिम भरा है, क्योंकि लगातार लाइट की तरफ देखना पड़ता है, मतलब एक छोटी सी कोठरी है जिसमें अंधेरा है, एक दीपक जला हुआ है, ठीक है, और लगातार आप उसकी तरफ देख रहे हो, तो इससे क्या है कि बहुत सारे लोगों की जवान होने से पहले ही आंखों की रोशनी चली जाती है, मतलब बहुत ही दयनीय लाइफ है वो। अब वो मुकेश से बार बार मतलब बातचीत करती है और ऐसी उनकी लाइफ कंडीशंस को जानने की कोशिश करती है। एक बार मुकेश उसको अपने घर भी लेके जाता है। <clears throat> एक टूटा फूटा सा घास फूस का घर है जहाँ पर जानवर भी है, उसकी एक दुबली सी भाभी है मुकेश की, है ना, उसके बड़े भाई की पत्नी, उसका वृद्ध पिता है जो सब दुबले पतले से हैं, और ऐसे ही मतलब वो क्या बोलते हैं वो, अरे वो मैं भूल गया, पालक, पालक को उबाल रही है, ऐसे धुआं है, बकरियां बंधी हुई है, जैसे कि पुराने ज़माने में रहते थे कि मनुष्य और जानवर एक साथ रह रहे हैं, मतलब बहुत ही ख़राब कंडीशन है। जो गलियां हैं उस शहर की छोटी छोटी गलियां, वो कचरे से अटी पड़ी है, हर घर में चूड़ियों के ढेर है, बस यही काम चलता है। अब ये सारा काम जो चल रहा है इसमें वो एक तरह से विक्टिम हो गए, शिकार हो गए किनके, मिडिल मैन के। जो काम जैसे कंपनी ने चूड़ी बना दी, अब ठेके पे काम दे दिया, अब वहां से तो काफ़ी पैसा ले लिया, इनको थोड़ा सा दे दिया। ये एक ऐसे जाल में फंस गए जहां से निकल ही नहीं सकते। कोशिश करें तो पुलिस इनको पीटती है, तो लीडर्स, मिडिल मैन, साहूकार सबके ये जाल में फंस गए हैं। ये सारी लाइफ कंडीशन है। लेकिन एक अच्छी बात है कि मुकेश ये काम छोड़ना चाहता है और मोटर मैकेनिक बनना चाहता है। एक आशा की किरण नजर आई राइटर को कि कम से कम इस बच्चे ने हिम्मत तो की, ये इस प्रोफेशन को छोड़ के ये काम करना चाहता है। बस ये इसमें summary है, कुछ नहीं है, आपको तो आंसर से मतलब है। तो देखो, द ऑथर अनीस जंग, जो लेखिका अनीस जंग है, डिस्क्राइब्स, वर्णन करती है, बताती है द लाइफ कंडीशंस, जीवन स्थितियों को, of the bangle makers of Firozabad, Firozabad के बैंगल मेकर्स की लाइफ को। हाँ, मैं एक बात और भूल गया था, फिरोजाबाद जो है वो सब बता दी, फेमस है चूड़ी बनाने के लिए, हर घर में वहाँ चूड़ी बनती है। थ्रो माध्यम से अ बॉय, एक लड़के के माध्यम से, मुकेश, मुकेश के माध्यम से, हु मेक्स बैंगल्स, जो चूड़ियाँ बनाता है, विद हिज फैमिली, अपने परिवार के साथ। तो राइट थोड़ी बड़ी हो गई लाइन। तो जो राइटर है अनीस जंग, वो फिरोजाबाद के चूड़ी बनाने वालों की लाइफ कंडीशंस को बताती है एक लड़के मुकेश के माध्यम से जो अपने परिवार के साथ चूड़ियाँ बनाता है। इन फिरोजाबाद, फिरोजाबाद में थाउजेंड्स ऑफ फैमिलीज, हजारों परिवार, मेक बैंगल्स, चूड़ियाँ बनाते हैं। इन डिंगी सेल्स, डिंगी सेल्स होती है छोटी छोटी कोठरियों में, डिंगी होती है छोटी सी घुटन भरी कोठरी जिसमें अंधेरा हो। एक मिनट, सेल्स आएगा ना, हम टीचरों में बस ये तो कमी है, गलती तुरंत खटक जाती है कि ये गलती देखो यहाँ पे आ गई। सेल्स होती है कोठरियाँ, सी ई डबल एस, ठीक है। तो इन डिंगी सेल्स, छोटी छोटी कोठरियों में, विदाउट लाइट एंड एयर, बिना प्रकाश के, बिना हवा के, मतलब छोटी छोटी कोठरियाँ हैं। द मोस्ट ऑफ वर्कर्स, अधिकांश जो मजदूर हैं, लूज, वो खो देते हैं देयर आईसाइट, अपनी आंखों की रोशनी, working working near hot furnaces, गर्म भट्टी के पास काम करते हुए। They live in small huts, वे छोटी छोटी झोंपड़ियों में रहते हैं, विद एनिमल्स, जानवरों के साथ, फॉर सर्वाइवल, अपना जीवन अस्तित्व बनाए रखने के लिए, जीवित रहने के लिए। द मिडिल मैन, जो बिचौलिए हैं, दलाल हैं, पॉलिटिशियंस, जो राजनेता हैं, एंड पुलिस, एक्सप्लॉइट, शोषण करते हैं देम उनका, ये सब मिलकर उनका शोषण करते हैं। ये गरीब हैं, इनको गरीब बनाए रखना चाहते हैं, इनसे काम लेते हैं। मुकेश इज डिफरेंट, मुकेश अलग है फ्रॉम हिज फैमिली, अपने परिवार से, because he wants to be a motor mechanic, क्योंकि वो एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता है। बस यही बात राइटर को पसंद आई कि कम से कम वो इस जाल में से निकलना चाहता है और कुछ अलग सोच रहा है। कुल मिला के बात है कि दोनों चैप्टर की थीम है चाइल्ड लेबर, बाल श्रम, बाल मजदूरी। मतलब हमारे देश में लाखों बच्चे आज भी ऐसे हैं जो कभी स्कूल नहीं जाते, अभाव का जीवन जीते हैं और उनकी लाइफ कंडीशंस बहुत ख़राब है, उनके परिवारों की लाइफ कंडीशंस बहुत ख़राब है। पहला रैग पिकर्स, जो कि दिल्ली का सीमापुरी में है, वैसे तो ऑल इंडिया में ही है पर वहाँ पे फोकस किया गया है, और दूसरे फिरोजाबाद के बैंगल मेकर्स के बारे में। तो आप इनको नोट कर लेना, ठीक है। जैसे स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो वो ले लो, और वीडियो को पॉज करके नोट करना चाहो तो नोट कर लो, ठीक है। ये वाला ये हो गया और ये वाला पहले का हो गया, ठीक है। ये साहेब का है और इसका एक ये भी है पहले वाले का ही, और भी छोटा करना चाहो तो ये वाला भी है, ठीक है। तो ओके बाय, मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में नेक्स्ट ओनली वन आंसर के साथ। तब तक के लिए बाय।